इस गंगा जमुना की तहजीब पर ये बसा है खाजकला थाना।
बीच टाउन में इनकी मज़ार है। पटना के बीच शहर में मज़ार शरीफ है।
चार भाइयों में एक बहन है, ये यहाँ एक बहन है और ये चार भाइयों जो है वो भी पटना सिटी में। ये
बहुत ज़माने से, बहुत कदीम शुरू से दोनों मज़ार में पेड़ है।
आमना खातून और एक यहाँ पे सूबेदार साहब का। इस गंगा जमुना की तहजीब पर ये बसा है खाजकला थाना। आप जब देखिएगा तो एक तरफ मज़ार है तो दूसरी तरफ भगवान शिव की मंदिर है। यहाँ जब देखिएगा पटना में शायद ऐसा पहला ही थाना खाजकला थाना है, पटना सिटी में है, जो दोनों मज़हबों को जोड़ने का कार्य करते हैं। जो भी यहाँ के जो पद पदाधिकारी हो या फिर यहाँ के कर्मचारी हो, प्रत्येक दिन जब अपनी ड्यूटी शुरुआत करते हैं तो यहाँ पर मत्था टेकते हैं, नवाजते हैं और साथ ही यहाँ पर शंकर जी का लोग दर्शन करने के लिए आते हैं। कहीं ना कहीं जब देखा जाता है तो एक बेहतर मैसेज और ख़ास करके हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई का जो लोग नारा देते हैं वो वाकई में इससे खाजकला थाना में देखने को बन रहिएगा, क्योंकि बहुत दिलचस्प है। और ऐसी जानकारी हमें मिली है कि यहाँ का जो एक मज़ार जो है वो यहाँ के सूबेदार साहब का है, तो दूसरा एक मज़ार जो बहुत ही चार भाइयों में एक बहन का है। तो वो चार भाई कहाँ कहाँ है, किन किन स्थानों पर है, के नाम से मशहूर है। यहाँ पर वो कर्मचारी थे, स्टाफ थे और इनका भी यहाँ जब देखिएगा तो मज़ार है, यहाँ भी लोग आते हैं। और ख़ास करके खाजकला थाना के जो भी पदाधिकारी हो, यहाँ प्रत्येक वर्ष उर्स या तमाम तरह की जो भी पर्व होती है उस पर यहाँ पर चादर पोशी की जाती है। ऐसे यहाँ भी इनकी मान्यता है कि जो भी मन्नतें लोग मांगते हैं उनकी सारी दुआएं जो है वो कबूल होती हैं, ऐसी मान्यता। और ये सूबेदार साहब है ये। और इससे जब आप खाजकला थाना में आएंगे तो सबसे पहले आपको शिव जी का मंदिर होगा, उसी का जस्ट बगल में ही आप जब देखिएगा तो दोनों मज़ार आमने सामने है, आमना खातून और एक यहाँ पे सूबेदार साहब का ये है। आमना खातून इनका नाम है। चार भाइयों में एक बहन है, ये यहाँ एक बहन है और ये चार भाइयों जो है वो भी पटना सिटी में अलग अलग स्थानों पर उनका मज़ार है। लोग चादर पोशी करते हैं और दूर दूर से लोग आते हैं, मन्नतें मांगने के लिए आते हैं और सारी दुआओं से कबूल होता है। यहाँ जब देखिएगा तो यहाँ और इनके एक अभी भी यहाँ पर आते हैं और जानकारियाँ तमाम तरह का देते हैं। लोग दूर दूर से लोग आते हैं।
हाँ, बहुत दूर दूर लोग आते हैं।
हम्म।
अब अपनी मुरादें पूरा होती है तो चादर चढ़ाते हैं आके, समझा।
अच्छा, मतलब चार भाइयों में एक बहन।
हाँ चार भाइयों में एक बहन है, दो जल्ला साइड है और दो दरिया रूट है।
अच्छा।
हाँ जब ये ये शहर था तो ये पानी से बह जाता था शहर, समझा?
हाँ। अच्छा। हम्म।
तो अजीम शाह के बादशाह के टाइम में चारों दो घोड़े घोड़े या लिद्दी साथ पड़ते अस्तबल में रहते थे।
हम्म।
जब पूरी शहर की बत्ती बुझ गई तो उनके अस्तबल में दिया जल रही थी।
हम्म।
जब वहाँ पहुँचे बोले कि सारा तूफान आया बाद तो यहाँ दिया जल रही है तो उन्होंने बोले कि आप हैं कौन?
हम्म।
सारे शहर में बत्ती गुल है, आपके यहाँ दिया जल रही है। तब उन्होंने बतलाया कि बतलाओ, मैं राजा हूँ, तुमको बतलाना पड़ेगा हो कौन? तब उन्होंने बतलाया कि हमको भेजा गया शहर की हिफाजत के लिए। तो सब अपने अपना स्थान ले लीन और शहर उस दिन में से बसने लगा, बच गया शहर। ये मज़ार चारों भाई हैं, चार कोने पे उन्हीं की हमशीरा बहन है।
कौन कौन है चार कोना?
चार कोना जैसे बेगमपुर स्टेशन, नवाब बहादुर रोड, नई सड़क, नौजल शाह बाबा, शाह मारूफगंज, ये चारों भाई हैं, उनकी हमशीरा बहन है। अब बीच टाउन में इनकी मज़ार है, पटना के बीच शहर में मज़ार शरीफ है इनकी।
अच्छा अच्छा। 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 कब से है ये?
ये बहुत ज़माने कदीम से ही, अजीम शाह बादशाह से भी पहले से ही मज़ार शरीफ चली आ रही है। उस टाइम थाना भी नहीं था, ये अदालत था, यहाँ फैसला होता था, कोई कोर्ट कचहरी कुछ नहीं था, यहाँ फैसला होता था अदालत, यहाँ इंसाफ का घर था ये, यहाँ से इंसाफ हो मिलता था सबको, जो भी लोग आते थे यहीं इंसाफ होता था, न कोर्ट था न कचहरी न कोई अदालत था।
अच्छा। यानी कि बहुत पुराना लोग आते हैं यहाँ।
हाँ आते हैं, यहाँ सालाना उर्स होता है, ग्यारहवीं शरीफ की उन्नीस सौ बीस, उर्दू की उन्नीस बीस होती है। हर साल यहाँ धूमधाम से थाना पढ़वाई जो रहते हैं उनकी सरकारी चादर चढ़ती है, उसके बाद लोगों की चादर मोहल्ले टोले की चादर चढ़ती है।
इनका क्या नाम था?
हाँ इनका नाम है आमना खातून।
कहाँ के रहने वाले यहीं के थे क्या?
हाँ अरे इसलिए ये सब अल्लाह वाली है, गॉड गिफ्ट है इन लोग को, ये इन लोग तक पूछना है।
हाँ ये कौन हुए?
ये थाना में रहते थे यहाँ अजीम शाह बादशाह के टाइम में, ये थाना जो सूबेदार थे, जिस टाइम यहाँ अदालत वदालत लगती थी, सूबेदार थे यहाँ थाना में।
अच्छा।
जब इनकी वफ़ात हुई, हमारे दादा थे पहले, करीब पंचानवे साल की उम्र में उनकी वफ़ात हुई। उसके बाद हमारे वालिद साहब रहे, मेरे वालिद मेरे दादा का नाम हुआ अब्दुल रशीद भोंदू मियाँ। फिर हमारे वालिद साहब रहे मोहम्मद सरफुद्दीन उस नवाब साहब। मेरे दादा वालिद साहब के मरने के बाद इस मज़ार का देखभाल थाने फैसला थाना के मज़ार का देखभाल मैं करता हूँ। मेरा नाम हुआ मोहम्मद रियाजुद्दीन अहमद, समझा। ये सूबेदार थे, यहाँ रहते थे, इनकी वफ़ात हुई तो उसके बाद जो है इनको दफन किया गया यहाँ।
ये कब से है?
ये ये भी बहुत ज़माने से।
अच्छा। लोग यहाँ आते हैं चादर
हाँ चादर चाहते हैं, हर ग्यारहवीं शरीफ की उन्नीस सौ बीस चादर यहाँ चाहता दोनों मज़ार पे।
मान्यता है कुछ मांगते हैं दुआ तो मिलता है।
क्या बात है, सबसे ज़्यादा तो उनका मान्यता है, उनकी बहन जो है, समझा, जो मेन मज़ार है, और उनके सेवक थे भी।
अच्छा।
यहाँ रहते थे, सेवा करते थे वो भी, समझा। ये नहीं, अब मेन मज़ार वही है, समझा, वलिया का मज़ार है वो, समझ लीजिए। और जो मुराद मांगा जाता है वहाँ पूरा होता है। वलिया का फैज़ है, उनकी दुआ है, हम लोग पर भी दुआ है, और सारे पूरे पटना शहर पे दुआ उनकी है। पूरे शहर, पूरे टाउन की हिफाजत वही करती हैं, पूरे शहर की।
दूर दराज से लोग आते हैं,
जो बहुत दूर दूर से लोग आते हैं और सब अपना मन्नत लेके जाते हैं, हाजिरी देते जाते हैं। और जब उनका मन्नत पूरा होता है तो आते हैं मज़ार पे, वलिया के मज़ार पे, वो अपना चादर उदर चढ़वाते हैं, मेरे बुलवाते हैं, चादर चढ़वाते हैं हमसे।
आते हैं। कहीं ना कहीं जब देखा जाता है तो एक बेहतर मैसेज और ख़ास करके हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई का जो लोग नारा देते हैं वो वाकई में इससे खाजीकला थाना में देखने को मिलता है। SSI Tube आप देखते रहिए। जय हिंद।